Hello everyone, welcome back again to our channel Study Isle. तो आज हम लोग exercise 5.1 का Question No. 4 कंटिन्यू करेंगे। तो जितने लोगों को Question No. 1 टू थर्ड में प्रॉब्लम है वो ऑलरेडी एक पार्ट अपलोडेड है exercise 5.1 का, जिसमें हमने Question No. 1 से लेकर थर्ड तक किया है। किसी को उसके बाद अगर प्रॉब्लम हो रही है कुछ भी Question No. 4 में, वो इस पार्ट को देख लो। अगर किसी को 1 से लेकर थर्ड तक में प्रॉब्लम है तो वो ऑलरेडी एक पार्ट अपलोडेड है, उसको देख लो। तो हम लोग arithmetic progression class 10th exercise 5.1 का Question No. 4 करने वाले हैं। चलो तो स्टार्ट करते हैं। तो Question No. 4 में क्या कर रहा है, which of the following APs, कौन सा इन सारे में कौन सा ap है, और जो भी ap फॉर्म करेगा उसका कॉमन डिफरेंस निकालो और फर्दर मोर 3 टर्म्स निकालो। तो पहले पता लगा वो ap में है या नहीं। अगर ap में है तो कॉमन डिफरेंस फाइंड करो, कॉमन डिफरेंस फाइंड करने के बाद उसके 3 टर्म्स और फाइंड करने हैं। क्लियर है? चलो तो फर्स्ट पार्ट देखो, थोड़ा डायरेक्टली करेंगे। फर्स्ट पार्ट में ap गिवन है 2 4 8 16। तो यहाँ पे फर्स्ट टर्म 2 है, सेकेंड टर्म 4 है, थर्ड टर्म 8 है। ठीक है, एक दो टर्म, एक दो क्वेश्चन में डायरेक्ट थोड़ा लिख के कर दे रहा हूँ, उसका मैं डायरेक्टली कर दूंगा। फोर्थ टर्म 16 है। तो कॉमन डिफरेंस अगर डी की बात करें वो क्या हो जाएगा, ए टू माइनस ए वन, तो फोर माइनस टू, टू आ गया। अगर कॉमन डिफरेंस हम ए थ्री माइनस ए टू से निकाले वो भी सेम आना चाहिए, तो एट माइनस फोर ये फोर आ गया। तो यहाँ पे दिख रहा है कि फर्स्ट अगर हम ए टू माइनस ए वन कर रहे हैं वो 2 आ रहा है, ए थ्री माइनस ए फोर कर, आ, ए थ्री माइनस ए टू कर रहे हैं वो 4 आ रहा है। सिमिलर वे में अगर ए फोर माइनस ए थ्री से निकाले तो सिक्सटीन माइनस एट वो 8 आ जाएगा। तो कॉमन डिफरेंस वेरी कर रहा है इस सीरीज में, तो ये ap में नहीं होगा, जो फर्स्ट होगा वो ap में नहीं होगा। क्लियर? अगर ap में कोई भी टर्म होता है, आप लोगों को पता होना चाहिए, अगर ap में होगा तो common difference throughout the series same होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए, वेरी नहीं करना चाहिए। ओके, चलते हैं सेकंड पार्ट पे। सेकंड पे अगेन 2, 5/2, 3, 7/2, ये सीरीज गिवन है। तो बेसिकली यहाँ पे अगर देखा जाए तो ये क्या हो रहा है, अगर चाहो तो इसको डेसिमल में चेंज कर सकते हो, अगर डेसिमल में चेंज नहीं करना तो कोई बात नहीं, बिना डेसिमल में चेंज किए हम सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट टर्म की बात करें, इसको ए भी बोलते हैं, वो 2 है। सेकेंड टर्म की बात करें वो 5/2 है, थर्ड टर्म की बात करें वो 3 है, और फोर्थ टर्म की बात करें वो 7/2 है। तो अगर कॉमन डिफरेंस निकालना है तो हम क्या कर सकते हैं, ए टू माइनस ए वन, तो five by two minus two, simplify किया तो फाइव माइनस फोर वन बाई टू आ गया। तो कॉमन डिफरेंस हम ए थ्री माइनस ए टू से भी निकालते हैं, ए थ्री माइनस ए टू, ए थ्री कितना है थ्री माइनस फाइव बाई टू, ये हो जाएगा सिक्स माइनस फाइव, ये भी वन बाई टू आ गया। सिमिलर वे में ए फोर माइनस ए थ्री कर लो, वो भी सेम रहेगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि हम ए थ्री माइनस ए टू करें, ए फोर माइनस ए थ्री करें, ए टू माइनस ए वन करें, उससे फर्क नहीं पड़ रहा है, कॉमन डिफरेंस सेम आ रहा है हाफ, ठीक है। तो यहाँ पे कॉमन डिफरेंस हाफ हो गया। उसने कहा है फर्दर मोर थ्री टर्म्स निकालो, तो थ्री टर्म्स निकालना है मतलब ए फाइव निकालना है। तो ए फाइव में क्या करेंगे, ए फोर में, ए फोर में डी ऐड कर दो, तो seven upon two plus one upon two वो फोर हो जाएगा। ए सिक्स में क्या करेंगे, ए फाइव में डी ऐड कर दो, ए फाइव कितना आ गया फोर, उसमें वन बाई टू ऐड कर दो, मतलब हाफ ऐड कर दो, ये हो जाएगा nine by two. A seven, A seven क्या होगा, ए सिक्स में डी ऐड कर दो, तो ये nine by two plus one by two क्या हो जाएगा, ये फाइव। ये तुम्हारा ap में होगा। और ये इसके बाकी के फर्दर के तीन टर्म्स ये हैं, A five, A six, A seven, find out कर लो। क्लियर। चलते हैं हमारे थर्ड पार्ट पे। इसमें बहुत सारा पार्ट है तो बहुत टाइम लगेगा, कुछ कुछ क्वेश्चन जो सिंपल होगा वो मैं छोड़ दूंगा, ठीक है। तो थर्ड एंड फोर्थ खुद से कर लोगे, जो मैं फोर्थ बता दे रहा हूँ, थर्ड खुद से कर लेना, मैं फोर्थ बता दे रहा हूँ, फोर्थ पार्ट, ठीक है। फोर्थ पार्ट देखते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारे पार्ट्स हैं, सब सेम टाइप के क्वेश्चन है। फोर्थ में ये माइनस टेन है, माइनस सिक्स है, माइनस टू है, टू है, डैश डैश। निगेटिव टर्म है तो मैं एक सॉल्व कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पे फर्स्ट टर्म कितना है, minus ten, second term minus six, third term minus two, fourth term two. तो डी निकालते हैं, डी निकाला A two minus A one से पहले, ए टू कितना है माइनस सिक्स, माइनस ये माइनस है A one, A one sign के साथ रखना। बहुत गलती क्या होती है बच्चों से कि यहाँ पे माइनस देखते हैं फिर माइनस टेन की जगह सिर्फ टेन रखते हैं, ये गलत है। तो ये हो जाएगा minus six plus ten is equal to four. D निकाला A three minus A two से, ए थ्री कितना है minus two, minus of A two कितना है माइनस सिक्स, तो ये हो जाएगा minus two plus six, again four आ गया। तो हम यहाँ क्या देख रहे हैं, कॉमन डिफरेंस सेम आ रहा है four. A four minus A three करोगे वहाँ भी फोर आ जाएगा, तो कॉमन डिफरेंस कांस्टेंट है, तो ये ap में हो जाएगा। ap में हो जाएगा। उसने कहा फर्दर तीन टर्म्स फाइंड करना है, तो मान लो A five, A five find करना है, ए फाइव क्या हो जाएगा, A four plus D. A four कितना था, माइनस, ए फोर था टू, टू में डी ऐड कर दो फोर, सिक्स आ जाएगा। ए सिक्स क्या हो जाएगा, ए फाइव में सिक्स, ए फाइव में डी ऐड कर दो, A five plus D, A five कितना है सिक्स, डी कितना है four, six plus four ten. A seven क्या हो जाएगा, ए सिक्स में डी ऐड कर दो, ए सिक्स कितना है टेन, डी कितना है फोर, फोर्टीन हो जाएगा। ये तुम्हारा सीरीज बन जाएगा। क्लियर है। चलो फिफ्थ करते हैं। फिफ्थ में रूट का टर्म है तो फिफ्थ कर लेते हैं एक। तो फिफ्थ में क्या कह रहा है, देखो रूट का टर्म हो तो ध्यान से करना। फिफ्थ में कह रहा है ये जो हमारा फर्स्ट टर्म थ्री है, second term three plus root two है, third term three plus two root two है और fourth term three plus three root two है।
तो ये ए वन है, ये ए टू है, थोड़ा शॉर्ट में करूँगा अब, ए थ्री है, ए फोर है। तो अगर डी निकालना है तो किसी ने A two minus A one से निकाला। ए टू कितना है, three plus root two minus A one, three, ये कितना आ गया, रूट टू आ गया। किसी ने निकाला A three minus A two से, ए थ्री कितना है, three plus two root two minus three, तो ये कितना आ गया, three three cancel out, two root two आ गया। तो यहाँ दिख गया हमें कि कॉमन डिफरेंस चेंज हो गया। अगर कॉमन डिफरेंस, ठीक है, यहाँ हमें दिख रहा है कॉमन डिफरेंस यहाँ पर चेंज हो रहा है, ठीक है, कॉमन डिफरेंस यहाँ पर थ्री रूट, अच्छा एक सेकेंड, ये थ्री प्लस, सॉरी मैंने फर्स्ट टर्म रख दिया, three plus two root two minus three minus root two, ये रखेंगे ना यहाँ पे, ये थ्री माइनस रूट टू, तो थ्री थ्री कैंसिल आउट, यहाँ पे two root two minus root two, ठीक है, देखो यहाँ पे two root two minus root two, यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज करते हैं कि क्या होगा यहाँ पे, तो दो रूट टू में से एक रूट टू को माइनस कर दिया तो क्या बचेगा, रूट टू तो बचेगा, तो ये भी हो जाएगा रूट टू। क्लियर है। तो हमने कॉमन डिफरेंस क्या देखा, कॉमन डिफरेंस कांस्टेंट है रूट टू, तो ये ap में हो जाएगा। फिफ्थ वाला टर्म जो है, सीरीज जो है वो ap में होगा। क्लियर है। अब हमें फर्दर क्या फाइंड करना है, फर्दर फाइंड करना है A six, A seven, A eight, ये हमें फाइंड करना है। क्लियर है। तो हम फाइंड करेंगे। तो पहला है ए फोर तक गिवन है, ए फाइव फाइंड करेंगे। ए फाइव क्या होगा, ए फाइव हो जाएगा A four plus D. A four कितना है, three plus three root two plus D कितना है, रूट टू, ऐड कर दिया, तो ये हो जाएगा three plus three root two में रूट टू ऐड कर देंगे, मतलब तीन रूट टू ऑलरेडी हमारे पास है, तीन रूट टू पहले से और उसमें एक रूट टू ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा, फोर रूट टू हो जाएगा। ये लाइट टर्म्स है, ठीक है। इस थ्री में ऐड, इस रूट टू को बहुत, बहुत लोग क्या करेंगे, इस थ्री में ऐड कर देंगे, नहीं वो नहीं कर सकते हम, तो ये हो जाएगा फोर रूट टू। वैसे ही ए सिक्स क्या हो जाएगा, ए सिक्स हो जाएगा ए फाइव प्लस डी। अब मैं डायरेक्टली कर रहा हूँ, A five plus D, A five क्या हो जाएगा, ए फाइव हमारा है three plus four root two plus D, तो ये हो जाएगा three plus four root two plus root two, तो ये हो जाएगा three plus five root two. Clear है। वैसे ही ए सेवन फाइंड कर लेना, ये हो जाएगा तुम्हारा three plus six root two. तो दिख रहा है यहाँ पे पहले थ्री था, फिर रूट टू हुआ, फिर टू रूट टू हुआ, फिर थ्री रूट टू हुआ, फिर फोर रूट टू हुआ, फिर फाइव रूट टू, फिर सिक्स रूट टू। ये तुम्हारा ap में चल रहा है। कॉमन डिफरेंस ऑफ फर्स्ट टर्म तुम्हें पता है, तो बस फाइंड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, फिफ्थ पार्ट कर लिया हमने, करते हैं सिक्स्थ पार्ट कर लोगे, डेसिमल माइनस करना है, सेवन्थ भी कर लोगे, नॉर्मल टर्म है, एट भी, एट फ्रैक्शन वो एट करते हैं सीधा, क्लियर है, एट करते हैं। तो मैं यहाँ पहले बोला हूँ सारे पार्ट्स को नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत सारे पार्ट्स हैं और एक ही काम करना है तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो minus one by two, minus one by two, minus one by two, minus one by two. यहाँ पे लोगों को कन्फ्यूजन होता है क्या होगा। ये फर्स्ट टर्म है, सेकेंड टर्म है, थर्ड टर्म है, फोर्थ टर्म है। First, second, third, fourth given है। हमें क्या करना है, हमें निकालना है पहले कॉमन डिफरेंस। तो कॉमन डिफरेंस निकालना हमने A two minus A one से। A two minus half minus A one minus half, तो ये हो जाएगा minus half plus half is equal to zero. दिख रहा है ना सेम टर्म है, माइनस करोगे तो जीरो ही आएगा, ठीक है। किसी ने डी निकाला A three minus A two से, A three minus A two से, अगेन ए थ्री क्या है minus half minus A two क्या है माइनस हाफ, तो अगेन ये जीरो आ जाएगा। तो डी क्या आ रहा है, डी कांस्टेंट आ रहा है, डी कांस्टेंट है, इसको हम ap में बोलेंगे, ठीक है। बेसिक डेफिनेशन ही ap का यही है कि आपका कॉमन डिफरेंस अगर कांस्टेंट है तो वो ap में कहलाएगा। तो यहाँ डी कांस्टेंट है तो इसको हम ap में बोलेंगे, ठीक है। अब ये ap आ गया, इसका कॉमन डिफरेंस जीरो है। First term, second term, third term, fourth term given है। हमें निकालना है फिफ्थ टर्म। फिफ्थ टर्म क्या हो जाएगा, ए फोर प्लस डी। तो ए डी तो जीरो ही है, फर्क नहीं पड़ेगा, कुछ भी ऐड करते जाओ तो ये भी माइनस हाफ हो जाएगा। ए सिक्स भी माइनस हाफ हो जाएगा क्योंकि जीरो ऐड करना है, और ए सेवन भी माइनस हाफ हो जाएगा क्योंकि हम जीरो ऐड कर रहे हैं। तो ये हमारा fifth, sixth and seventh term हो जाएगा। क्लियर? चलो चलते हैं नेक्स्ट नाइन्थ पे। नाइन्थ वन थ्री नाइन सेवन है, ये कर लोगे कोई दिक्कत नहीं, तो मैं नाइन्थ करता हूँ जल्दी से। नाइन्थ में क्या है, देखो नाइन्थ पार्ट में ये वन थ्री नाइन सेवन है, तो ये ए वन है, ये ए टू है, ये ए थ्री है, ये ए फोर है। तो डी क्या हो जाएगा, A two minus A one, तो थ्री माइनस वन टू। किसी ने निकाला A three minus A two से, तो हो जाएगा nine minus three six, different है, कॉमन डिफरेंस यहाँ पे डिफरेंट, डिफरेंट आ रहा है, तो ये ap में नहीं होगा क्योंकि कॉमन डिफरेंस अलग अलग आ रहा है, तो ये ap में नहीं है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट टेंथ पे। टेंथ में दिख रहा है ए, अब ए के टर्म में कोई दिक्कत नहीं, ए के टर्म में तो ए के टर्म में है। टेंथ में क्या हो जाएगा, A first term, two A second term, three A third term, four A fifth term. तो ये तुम्हारा मान लो फर्स्ट टर्म है, ये तुम्हारा सेकेंड टर्म है, ये तुम्हारा थर्ड टर्म है, ये तुम्हारा फोर्थ टर्म है। हमें निकालना है पहले डी। डी क्या हो जाएगा, A two minus A one, तो टू ए minus A, A आ गया। किसी ने निकाला D A three minus A two से, कॉन्जिक्यूटिव टर्म का डिफरेंस निकाल डी देता है हमें पता होना, three A minus two A, ये भी ए आ गया। वैसे ही four A minus three A कर लो वो भी आएगा, तो ये ap में कहलाएगा क्योंकि कॉमन डिफरेंस सेम आ रहा है, तो ये ap में है। तो फर्दर तुम्हें क्या निकालना है, फर्दर निकालना तुम्हें ए फिफ्थ, ए फाइव, तो ए फाइव को हम लिख सकते हैं ए फोर प्लस डी। तो ए फोर कितना है, ए फोर है फोर ए, डी कितना है A, four A plus A five A. A six क्या हो जाएगा, five A plus A six A, और ए सेवन क्या हो जाएगा, सेवन ए। तो दिख रहा है यहाँ A two A three A four A, फिर फाइव ए आएगा, फिर सिक्स ए आएगा, फिर सेवन ए आएगा, ये तुम्हारा सीरीज बन जाएगा। क्लियर है? थोड़ा सा मैं जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि एक जैसा ही क्वेश्चन है तो बार बार सेम चीज़ रिपीट नहीं कर सकते। एलेवेंथ की बात करें तो फर्स्ट टर्म ए है, सेकेंड टर्म ए स्क्वायर है, थर्ड टर्म ए क्यूब है, फोर्थ टर्म ए की पावर फोर है। तो यहाँ पे ए में नंबर मल्टीप्लाई हो रहा था, यहाँ पे ए को ए से मल्टीप्लाई कर रहे, दोनों में डिफरेंस है। क्लियर है? तो यहाँ पे अगर डी निकालने जाओगे ना तो डी यहाँ पे first term A two minus A one करोगे ये आएगा, A cube minus A square करोगे, ठीक है। तो ये अलग अलग है, कॉमन डिफरेंस, मतलब यहाँ पर अगर तुम ए कॉमन लोगे तो ये ए माइनस वन हो जाएगा, यहाँ पे ए स्क्वायर कॉमन आएगा और ये हो जाएगा ए माइनस वन, ठीक है। तो कॉमन डिफरेंस यहाँ पे अलग अलग आ रहा है, अगर कॉमन डिफरेंस अलग अलग आ रहा है तो ये ap में नहीं होगा, तो इसे हम ap में नहीं बोलेंगे। ओके, तो एलेवेंथ का पार्ट जो है वो कॉमन डिफरेंस उसका अलग अलग है तो वो ap में नहीं कहलाएगा। क्लियर? चलते हैं ट्वेल्थ। ट्वेल्थ में बहुत लोगों को दिक्कत आती है क्योंकि रूट का टर्म है, तो रूट के टर्म को हमेशा पहले सिंप्लीफाई कर लो तो ही कंपेयर कर पाओगे। जैसे मान लो first term root two given है, तो रूट टू तो प्राइम नंबर है, फर्दर फैक्टराइज नहीं हो सकता या उसको हम सॉल्व नहीं कर सकते। सेकेंड है रूट एट, फिर है रूट एटीन और फिर है रूट थर्टी टू। तो हम इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेंगे। ये रूट टू लिखा हुआ है, रूट एट को हम टू रूट टू लिख सकते हैं, लिख लिया। रूट एटीन को लिख सकते हैं, अगर लिखने जाओ थ्री रूट टू, और थर्टी टू को फोर रूट टू। तो सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिख लो इसको। तो अब तुम्हारे लिए फर्स्ट टर्म ये है, सेकेंड टर्म ये है, थर्ड टर्म ये है और फोर्थ टर्म ये है। तो कॉमन डिफरेंस क्या होगा, A two minus A one, तो two root two minus root two, तो ये आ जाएगा रूट टू। किसी को निकालना है A three minus A two से, निकालो three root two minus two root two, ये क्या आ जाएगा रूट टू। तो कॉमन डिफरेंस सेम आ रहा है, तो ये ap में कहलाएगा ट्वेल्थ पार्ट, ये ap में है। क्लियर? ap में है तुम्हें नेक्स्ट क्या निकालना है, तुम्हें नेक्स्ट निकालना है मान लो फिफ्थ टर्म, तो फिफ्थ टर्म क्या हो जाएगा A four plus D. A four कितना है हमारा, ए फोर है four root two, four root two में रूट टू ऐड कर दो, ठीक है, वो हो जाएगा फाइव रूट टू।
ए सिक्स क्या हो जाएगा, A five plus D six root two हो जाएगा। वैसे ही ए सेवन क्या हो जाएगा, सेवन रूट टू हो जाएगा। ये तुम्हारा आंसर हो जाएगा। और अगर तुम्हें इसी के फॉर्म में लिखना है तो इसका स्क्वायर करके रूट में डाल दो। फाइव रूट टू को हम लिख सकते हैं फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव रूट फिफ्टी, ऐसे लिख दिया, ठीक है। तो रूट में डाल के लिख सकते हैं सबको, उससे फ़र्क नहीं पड़ रहा। उसने ये नहीं कहा किस फॉर्म में लिखना है, बस टर्म्स लिखने हैं, तो टर्म्स हमने ऐसे लिख दिया। क्लियर है। चलते हैं नेक्स्ट थर्टीन पे। थर्टीन भी सेम है, सिंप्लीफाई कर लेना रूट वाले टर्म्स को, फिर सॉल्व कंपेयर करना। क्लियर। थर्टीन भी एग्जैक्टली सेम है, सिंप्लीफाई करके फिर कंपेयर करना। फोर्टीन्थ, फोर्टीन्थ देखो, फोर्टीन्थ में वन का स्क्वायर है, थ्री का स्क्वायर है, फाइव का स्क्वायर है, सेवन का स्क्वायर है। देखो अब सिर्फ स्क्वायर देख के ये मत सोच लेना कि वो टर्म्स ap में नहीं होगा या ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। सिंप्लीफाई करना, वन का स्क्वायर वन होता है, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, अगर जहाँ से ये ट्वेंटी फाइव होता है, ये फोर्टी नाइन होता है। तो ये तुम्हारा फर्स्ट टर्म हो गया, ये तुम्हारा सेकेंड टर्म हो गया, ये तुम्हारा थर्ड टर्म हो गया, ये तुम्हारा फोर्थ टर्म हो गया। तो common difference A two minus A one, तो नाइन माइनस वन एट। किसी ने A three minus A two से निकाला तो ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन, ये हो गया सिक्सटीन। यहाँ दिख रहा है कॉमन डिफरेंस वेरी कर रहा है, तो ये ap में नहीं होगा। सिमिलर वे में तुम फिफ्टीन भी कर लेना, ऐसे ही चेक कर लेना। क्लियर है। तो ये तुम्हारा Question No. 4 इस हिसाब से हमें फाइंड करना है वो टर्म्स ap में है या नहीं। अगर ap में है तो फर्दर कैसे आगे का टर्म निकालते हैं वो मैंने बता दिया तुम्हें। क्लियर है। तो उम्मीद है वीडियो समझ में आया होगा। तुम्हारे जो डाउट्स वगैरह होंगे कुछ वो क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आया हो, वीडियो तुम्हें सही लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना। और फिर देखो कहीं पे भी कुछ प्रॉब्लम आ रही है दोबारा देखो, फिर भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में डालो। क्लियर है। और वीडियो पसंद, अगर तुम्हें चैनल यूज़फुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना। जल्दी से मिलेंगे हम लोग अपने नेक्स्ट पार्ट में नए वीडियो के साथ, आ, नए एक्सरसाइज के साथ। ap का एक्सरसाइज नया डालेंगे हम लोग, 5.1 कंप्लीट हो चुका है, कंटिन्यू करेंगे 5.2 से। ओके, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।